आता है भेने सब महनवाब मुझे बड़ी खुशी है कि एक बहुत यूनीक प्रोग्राम हम लोग आज शुरू करने जा रहे हैं हमारे प्रधान मंत्री जी ने 15 अगस्त को इस जन्धन योजना की गोशना की थी पर कुछी देर की बाद पूरे देश्वर में इसको लॉंच किया जाएगा और मैं तहे दिल से प्रधान मंत्री जी को इस योजना की शुबारों पर पूरी तरह से अपनी और से अपनी स्टेट की और से बताई देना चांती हूँ ये योजना में प्रत्यक परिवार को घर के समी बैंकिंग सुविधा उपलप्ट करवाई जाएगी प्रत्यक खातेदारी को कम से कम एक रुपे डेबिट कार प्रतान किया जाएगा और उच समय पश्चात इन खातों पर पांच हजार रुपे की ओवरड्राप की सुविधा भी दी जाएगी एक लाक रुपे का दुर्गतना पीमा सुरक्षा प्रदान दिकिया जाएगा आप सब लोगों को अच्छे तरह से ध्यान है कि राजस्तान को प्रदेश है जो इस स्कीम को बहुत अच्छी तरह से समझता है वो इसलिए समझता है कि प्रत्यक परिवार का बैंक खाता कोलने के लिए ये 23,4 और 5 के अंदर ही हम लोगों ने भामाशाय योजना के नाम से इस योजना को निकालने का काम किया था कुछ वज़े से उस समय हम इसको सब के सामने नहीं ला सके परंतु 15 अगस 2014 उदैपुर संबाद में हम लोगों ने जो रही वी ये स्कीम थी उसको फिर से सब जनता के सामने चालू करने का और ये कारिक्रम चालू करने के लिए हमने काम शुरू किया है मैं मानती हूँ कि इसका इसी लिए आप लोगों को अपने इस राजस्थान के अंदर थोड़ा सा आसानी होगी क्योंकि यहां की जनता इस स्कीम को समझती है यहां की जनता आतुर है कि हमारी स्कीम और भी पुर्जोर तरीके से सामने लाई जाए और भी स्ट्रेंग्टन की जाए आधार के साथ साथ तो हम लोगों ने अल्री एक डवटेलिंग का काम किया ही था परन्तो अब जन्दन योजना को उसके साथ और मिलाने का हमें मौका मिलेगा बैंकिंग रेप्रेजेंटिटिव जो हमारे हैं वो अच्छी तरह से इस चीज़ को समझते हैं और मैं मानती हूँ कि जन्ता के बीच में इस स्कीम को लाने में आप लोगों को जादा परिशानी इसले भी नहीं होगी क्योंकि राजस्तान की सरकार और रड़ी कैंप लगाना चालू करती है मैं वाके में धायर मनती जी को धन्यवाद देना चाहूँगी क्योंकि बहुत बड़ी स्कीम है जिसको यूपी के सरकार नहीं समझ सकी आधार कार्ड को लाके उन्होंने एक सेक्यूरिटी का हिस्सा जरूर उसको हाथ लगाया होगा परन्तु जिस तरीके से एन ओल इंकंपरसिंग कार्ड जंधन योजना के द्वारा और भामाशा के द्वारा है उसके स्कोप को वो समझ नहीं पाए आज उस चीज़ को समझते हुए बैंकर्स अच्छी तरह से गुल मिलके इसके स्कीम की मने जो इंप्रूवमेंट्स है उस तब जंता के पास लाने का वो काम करने है मुझे याद है कि जब हम लोग उने शुरू किया था दुवजार चार पांच के अंदर तो बैंकर्स भी डर डर के हमारे साथ बैठे थे फाइनाशल इंक्लूजन एक ऐसी चीज़ थी जिसको बैंकर्स भी छूना नहीं चाह रहे थे मैं उस समय पंजाब नैशनल बैंक को दंदेवाद देना चाहते हूं कि वह यह एक बैंक ता जिसने का चलो हम इनको साथ देना चाहते हैं और हमारे साथ मिले है आज भी हमारे पार्टनर्स है और मुझे बड़ी कुशी है कि आज बैंक बरोडा को भी और उनके साथ के बैंक्स को भी हम अपने इस काम में ला सकते हैं तो एक बहुत अच्छा और शसकत काम हमारे राजस्तान के अदर चालू हो जाएगा सबसे बड़ी बात तो यह है कि हमने अपनी महिला को अपने परिवार का मुख्या माना तो जिस चीज़ को यूपीए की सरकार वालबा कहा करती थी कि जेंडर जेंडर और जेंडर मैंने हम लोगोंने राजस्तान के अंदर और आज प्रदायन मंत्री जी ने पूरी देश के अंदर यह महिला को आगे करके वो समझ के यह इतना बड़ा कारेकर्म चालो किया है family card का इंतजाम किया है मैं समझती हूं कि यह family card भी बहुत अच्छी चीज हम सब के लिए है इस card के उपर एक लाख रुपया आपने वीमा की योजना accident वीमा की किये और हम लोगों ने 30,000 से लेके 3,000,000 तक health insurance अपने card के उपर किया है तो मैंने बहुत सारी चीज़े लोगों को मिलने वाली है अब आप महिला को मुखिया रखेंगे पूरे family को card देंगे उसके साथ-साथ हम तो प्रोचसान के रुप में 2,000 रुपय हमारी माईलाओं को जो bank accounts code rent को देही रहे भारत सकार कुछी समय बाद 5000 तक का लोन उपलब कराईगी भारत सकार आपको 1,000,000 रुपया धुरगटना वीमा के हिसाब से दे रहा है और यहां आप लोगों को 30,000 से लेके 3,000,000 तक स्वास्त वीमा भी मिल रहा है मैं समझती हूं कि ऐसा all-encompassing card हो राजस्थान के अंदर ही होगा यह मैं नहीं समझती हूं कि कुछे देश का मने कुछे देश में रही होगा यह यहां होगा और इसके लिए मैं सबको बदाई देना चाहती हूं जिन लोगों ने पार्टनर किया जिन लोगों ने इसके लिए मेहनत की क्योंकि यह आसान काम नहीं है और यह हमको जब फील्ड में हम जाएंगे तरह हमको मानों पड़ेगा इसलिए बैक के लोग जो यहां बैटे हुए हूए मैं उनको कहना चाहूँगी कि इसमें आप लोग हताश नहों क्योंकि आसान नहीं है और मैं ऊपर बैटे हुए सब लोगों को यह कहना चाहूँगी कि यह बैंक का कार्ड होता है ये कोई खाली अंगुटा टेक के और एक मिनिट में मिलता नहीं है क्योंकि जब से हम लोगों नहीं चालू किया है 15 अगस से मेरे पास बहुत सारी रिपोर्ट्स आई है कि अरे तो बड़ा स्लो चलता है किसी ने जला दिया किसी ने पांफ्रिट पोस्टे फार दिया अरे ये तो बैंक का कार्ड है वहिया ये तो खाली किसी की दसकत लगके नहीं होने वाले तो बैंक का कार्ड के लिए तो समय लगेगा मैं तो इसलिए अपने चेत्र के अंदर अपने का है कि दो दो तीन तीन चार चार दिन तक कैंप चलेंगे क्यों क्योंकि दिन में मुश्किल से पचास कार्ड बनेंगे सबकी वेरिफिकेशन है सबका सब कुछ पता करना है ये कोई छोटा मुटा काम नहीं है परन्तु जब कार्ड मिल जाएगा तो आप भारत सरकार के पूरे स्कीम्स के साथ जुड़ जाओगे राजस्तान के सरकार के पूरे स्कीम्स के साथ जुड़ जाओगे और इसके साथ साथ आपका एक आइडेंटिटी कार्ड का भी एक किसम से वो होगा जब ऑप कोई भी आप मांगेगा आइजनिटी टीकार्ट क्या तो आप अपना कार्ट निकालकों दिखा सकते हैं कि ये हमारा अइजनिटी कार्ट तो इसलिए मैं आप साहब महिलाओं को जो पीचे बैठी हैं उनको सबको कहना चाहती हूँ कि आप मेंसे कुछ को आज अपन काट देने जा रहे हैं आप मेंसे कुछ अभी फिर भी गाओं में जाओगे प्लीज महरबानी करके सब को कह दीजिए कि ये एक दिन का काम नहीं है कुछ घंटों का काम नहीं है इसको समय लगेगा इसके लिए हमने 15 अगस से लेके डिसेंबर तक का महीना रखा था सो अगस सितंबर औक्टोबर नवेंबर डिसेंबर चार में है तो हम ही नहीं रखे अब हमाई साथ बैक की सब लोग मिल जाएंगे सब लोग बैठके कि वो केंप में चले जाएंगे तो मैं विश्वास करती हूँ कि थोड़े से मशीन हम को और मिल जाएंगे और इन सब को साथ में देखे कुछ-कुछ काम हम अगले चार मेने के अंदर उसको पूरा करने के हम कोशश करेंगे पर अंतु दैर है वहाँ जाके हाहू अपने को नहीं है अपना कार्ड अपने को लेना है और अगर अपना कार्ड अपने को लेना है तो सुराज समय तो लगे गा है यह सब चीजों के लिए मैं विश्वास आपको ये दिलाना चाती हूँ कि एक बहुत अच्छी योजना है इसुजना के द्वारा आपको कहीं भी जाके पोस्ट ओफिस में ना हाथ जोड tasty पड़ेंगे ना किसी कसामने अपने हाथ पहलाने की जरुरत पड़ेगी चाहे वो पेंशन का है चाहे वो आपके कन्यावाला है जनल्नी सुरकषा है चाहे आपका गाहद्ध सुरक्शा है यह सब चीज़े इंक्लूडिंग आपका जो रैशन कार्ड्स का जो इत्जाम होता है वो सब चीज़े दीरे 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 हम इस पर लाना चाहते हैं ताकि आपको कहीं किसी के सामने ना हाग पहलाना पड़ेगा ना किसी के सामने ही कहना पड़ेगा कि भी हमारा काम जैसा होना चाहिए था वो पुरा नहीं हुए एक बहुत बड़ी योजना है हम प्रधान मत्रीजी को धन्यवाद देना चाहते हैं और आप सब को जो बैंकिंग रेप्रेसेंटिटिव्स हमारे लिए हमारे चित्र के लिए काम करेंगे और जिनकी वज़े से हमारे इतने सारी जन्ता को फायदा मिलेगा राजस्तान जरकार के हमारे अफसर जिनोंने राद और दिन एक करके इस योजना को भी तयार करने की कोशिश की है आज उनको और सब बैकिंग रेप्रसेंटेटिम्स को मैं धन्यवाद देना चाहती हूँ यह बहुत बड़ी योजना चालू हुई है सफल रहेगी और उसका फाइदा राजस्तान प्रदेश को ही नहीं पर तो आज पूरे देश को मिलने भला है इसलिए मैं सब्सक्राइब को चला के लाजस्तान की वह से बहुत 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 दर्वाद देना चाहूँ अज़ित धन्यवाद मानिया मोख्या मंत्री जी आईए अब आप सभी तो दिल्ली लिये चलते हैं जहां हमारे मानिये प्रधान मंत्री स्वी नरेल मोधिती प्रधान मंत्री जंधन योजना के बारे में सबुधन कर रहे हैं